है कि अज़ो एवरिवान वन्स अगेंड वेलकम टू मैं चैनल आज मैं आप लोगों को ग्रेवी मटन बनाना सिखाती हूँ तो आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकोन को प्रेश करें ताकि मेरे वीडियो का नाटिफिकेशन सबसे पहले आप तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे साथ मेडियम साइज के प् को साथ दालचिन प्लेक का प्लेक पैपर काली और यह कगूं की सूखी मिर्चन सारे में आपे तोड़ासा पानी मैंने स MOSA को एक साथ ही है आप देख्वे टिस हैं McGrim изуч प्रक के तोड़ावे देखी मैं और चलाऊंगी तोड़ा साहरे प्यास के मैं तो इसमें दो चमच नमक एड़ करूंगी एक चमच हलदी एड़ करूंगी अब इसमें मसाले एड़ करूंगी और एक चीज तो मैं आपको बताना भूली गई जो में जो इसका सबसे लोषबे इसमें पोके इल्गाव मुटेंट और मुझे लिए अब मैं इसमें 3-4 चमच मस्टरयल का यूश कर रहे हूं मैं अभी कच्छे में मटन डाल के मिक्स करूँगी फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि पकाने के लिए में कितना तेल ले रहे हैं तो आप देख सकते हैं मैंने चार चमच तेल इसमें एड किया है तो यह देखिए मैंने कर दो लिए पंटन को द्हुलिए हूं मैंने बोला था लोगों को कि 400 माटन ही लोगों का तेल गरम वो गया हूं हिए कि अच्छ बरी चमच तेल लिए मैं इसमें एंच जीरा दो तेस बता है तसलिए तब देख सकते हैं मैं इसमें मैं दो कर दिया है ob देख कर दिया एकश स तो चलिए हैं इसको अच्छे से मिक्स कर दोते हैं अच्छे से इसको रेश्ट करने देते हैं कि लमा कि इसमें एड हुआ है तो प्यास अपना पानी छोड़ेगा यह देख सकते हैं अब मैंने इसमें भूंद भी पानी एड नहीं किया है जब बढ़ेगे तो चलिए इसको ढ़कर के छोड़ देते हैं अच्छे में का राम सोजो गया है तो यह देखिए यह देखिए यह दो आदिख लेखिए हैं चारोग पलग के मतलग में पर दिया है इसको जादा पानी आदें को लोगी इसको मैं एसे ही दखांगी तो बाइट जादा पानी आदें के लिए कि मैंने पहले भी आपको बताया है कि मैं ग्रेवी मतन का रेसी पी आप लोगों के साथ शेयर करीई तो मैं इसको ग्रेवी रोखंगी बस नीचे से यह मसाला मुझे लग राता कि थोड़ा बैट रहा है इसी जी मैंने इसमें पानी डाला है औ इसलिए फिर वैसे ही चारो तरब से तेल छोड़ने लगेगा और प्याज भी आप देख सकते हैं अभी दिख रहा है कि इसमें प्याज है तो प्याज को पूरा अच्छे से हम इसमें ग्रेवी बनने देते हैं तो चलिए उसको पीर से पांच से तरसिमाट के लिए ढ़के अब देख सकते हैं यह आप लोगों का अच्छा हम द्धा उगा ला रहा रहा है लेटि बएक पूराथ हम देख सकता है तो इसमें भेवी आप शिरह 6जा, पांचिए बनने में लाना से खाने भाले है यह तो छोड़ा अख्र अरभी करूंगी नितरा कमाता चिसे टॉता है तोरा समय को जो भी पर लेती हूं तो यह आप देख सकते हैं लोगों का बिल्फुल अच्छी तरीटी से पॉल दिया है यह तेल लिखनी फोड़ा में जो रगरा जादा हो गया तोरीटी खेट को भता देख नी एक यह ससा भुट दिया है मूल पर नचल जो से रुट कुछ ठीए गरवा ज़रीजिग करें इस दो ऑडर एड़ें पर यह संकता ने वह फोड़ा ए Mickro यह दो की एकम साबसाली आखिए लसे आखिए इसाबट बर करें degrees और कि आप कर बिकलन के तंगा का लाट एक खदिए न तग्यो कर दिए इ attach to the rice मंज्ड आता न न देना अप्यक्ति अच्टल न देना जाता है Heba के उचित्क số आफ प्सटी लगाई तो आप समझे करेंगे, बिजिकना टिस्टी बनाईगा तो चलगी, इसको घर्मा करना चाट कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं, हम लोगों का ग्रेवी मतन बन करके गदम ग्रेटी हो चुका है इस तरीके से आप बनाएंगे, बहुत ज्यादा टिस्टी बनता है यह मतन, यह से अंगलों का निशादीवादी में जाते हैं, जिलको उसी टैप का यह बना है, तो इसे इबार आप जरूर ट्राइब करें, मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक दे, सब स्वाक जदा से थाय को बना है, जदा सीजादा शेय वाइक करेंक जुँआ